नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे CROSS Peen HAMMER के बारे में। यह HAND HAMMER का और SMITH HAMMER का एक टाइप होता है जिसे हम स्ट्राइकिंग टूल के तौर पर इस्तेमाल करते हैं फिटिंग शॉप में, स्मिथिंग शॉप में, सीट मेटल शॉप में या मशीन शॉप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। CROSS Peen HAMMER की अगर हम बात करें, इसका जो मेन पर्पज़ रहता है बेंडिंग, स्ट्रेचिंग और hammering into inside portion of component, मतलब कि जैसे शोल्डर में या जो इनसाइड कर्व है वहाँ पर हैमरिंग करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है, या फिर जो कोई सीट है उसको बेंड करना है या स्ट्रेच या स्प्रेड करना है तब इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब बात आती है कि इसे CROSS Peen HAMMER क्यों कहते हैं। इसमें मेनली जो हैमर होता है उसमें दो हेड होते हैं। एक ये जो फ्लैट फेस होता है, जिसे जो फ्लैट एंड होता है जिसे हम फेस कहते हैं, इसके बिल्कुल अपोजिट का जो एंड है ये वाला, इसे हम पिन कहते हैं। अब ये जो पिन है ये बेसिकली क्या है कि 90 डिग्री पर होता है, जो हैंडल का एक्सिस होता है उसके रिस्पेक्ट में ये 90 डिग्री पर होता है, ऐसा कह सकते हैं across to the handle of hammer. तो यही कारण है कि इसको CROSS Peen HAMMER कहते हैं। अब बात करते हैं कि जो इसका पिन है उसकी शेप किस प्रकार से होती है। जैसे जो घरों में जो रूफ लाइन होती है बिल्कुल उस तरह की शेप होती है, वेज शेप इसकी होती है जैसे आपको ये नज़र आ रहा है। अब इसके मेन मेन पार्ट क्या-क्या होते हैं। सबसे पहले पिन की हम बात कर चुके हैं। उसके बाद ये वाला जो पोर्शन है नेक कहलाता है, इसे भी नेक कहते हैं। उसके बाद इस पोर्शन को चीक कहते हैं। यहाँ से लेके यहाँ तक का जो पोर्शन है फेस का उसे हम पोल कहते हैं या बेल भी इसको कहा जाता है। जो आई होती है वो इस डायग्राम में अगर आप देखें यहाँ पर एक होल बना होता है इसके अंदर, उसे हम आई कहते हैं। आई बेसिकली ओवल या एलिप्टिकल शेप की हो सकती है क्योंकि इसी के अंदर जो हैंडल है, वुडन हैंडल है, वो इंसर्ट करता है। उसके बाद फेस हम डिस्कस कर चुके हैं, बिल्कुल फ्लैट पोर्शन होता है जिसके द्वारा हिट किया जाता है। हैंडल ये वुड का बना हो सकता है या फिर मेटल का भी बना हो सकता है। कई बार इसके ऊपर आउटर लेयर भी की जाती है ताकि इसकी प्रॉपर ग्रिपिंग हो हाथ में, तो ये हैंडल होता है। और इसमें अलग से हम एक पोर्शन जो होता है वेज का यूज़ करते हैं। जब हम हैंडल को इंसर्ट कर देते हैं आई में तो हैंडल पर स्टील या वुड की एक वेज शेप का जो पोर्शन है वो इसमें इंसर्ट किया जाता है ताकि जो हैंडल है वो पूरी तरह से फिट हो जाए आई के अंदर। जब भी हम इस हैमर की मदद से हिट या स्ट्राइक करें तो ये वाला जो पोर्शन है वो इससे बाहर ना निकले, तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए वेज इसमें लगाया जाता है। अगर बात करें वेट की, इंडियन स्टैंडर्ड के अनुसार जो CROSS Peen HAMMER है इसका जो वेट है वो जीरो दशमलव दो दो के जी से लेकर जीरो दशमलव नौ एक के जी तक हो सकता है। अगर मटेरियल की बात करते हैं, जो हैंडल है ये वुड का बना होता है। वुड में हम शीशम या फिर जो सॉलिड बैम्बू है उसका इस्तेमाल करते हैं। और ये वाला जो पोर्शन है ये मेटल का बना होता है, फोर्ज्ड हाई कार्बन स्टील का इसमें इस्तेमाल किया जाता है। अब जो फिटिंग शॉप में हैवी वर्क करने में इसका इस्तेमाल होता है, स्मिथिंग शॉप में हॉट मटेरियल को स्प्रेड करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम बात करें जो CROSS PEEN HAMMER है, ये BALL PEEN HAMMER या फिर STRAIGHT PEEN HAMMER से किस प्रकार से अलग है। अगर हम इससे नीचे का पोर्शन देखें तीनों हैमर का, वो सेम ही है दिखने में, फ़र्क कहाँ पर है, जो पिन की शेप है। CROSS PEEN HAMMER के केस में जो पिन है वो 90 डिग्री पर होती है हैंडल के रिस्पेक्ट में, और जो BALL PEEN HAMMER है इसमें जो पिन होती है वो राउंड या स्फेरिकल शेप की होती है, और जो STRAIGHT PEEN HAMMER होता है इसमें जो पिन होती है वो हैंडल का जो एक्सिस होता है उसके पैरेलल होती है। ये इनके मेनली डिफरेंस रहते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।